हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग मानव रक्त से संबंधित कुछ ऐसे प्रश्नों को देखेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में कई बार आ चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के वीडियो का पहला प्रश्न है, रक्त क्या है? blood क्या है? blood एक तरल संयोजी ऊतक है। रक्त का रंग लाल किस वर्णक के कारण होता है? तो हीमोग्लोबिन के कारण होता है। हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु मौजूद होती है? हीमोग्लोबिन में लोहा मौजूद होती है। एक वयस्क पुरुष के लिए सामान्य हीमोग्लोबिन की मात्रा प्रति 100 मिलीलीटर रक्त में कितना होता है? तो 14 से 5 ग्राम, सॉरी 14.5 ग्राम होता है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाले लौह यौगिक का क्या नाम है? लौह यौगिक का नाम हीमेटिन है। मानव शरीर में हीमोग्लोबिन का क्या कार्य होता है? ऑक्सीजन का परिवहन करना। एक सामान्य वयस्क मनुष्य में कितना रक्त होता है? तो 5 से 6 लीटर होता है। मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार का कितना प्रतिशत होता है? तो लगभग 7% होता है। रक्त का पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। रक्त की प्रकृति कैसी होती है? क्षारीय होती है। रक्त समूह यानी blood group की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। मनुष्य में रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज यानी blood सर्कुलेटरी सिस्टम की खोज किसने की थी? तो विलियम हार्वे ने की थी। रक्त के अजीवित तरल भाग को क्या कहते हैं? प्लाज्मा कहते हैं। और रक्त में लगभग 60% क्या होती है? प्लाज्मा पाई जाती है। ठीक है, प्लाज्मा में कितना प्रतिशत जल होता है? तो 90% भाग क्या होता है? प्लाज्मा का जल होता है। शरीर में प्लाज्मा का मुख्य कार्य क्या होता है? तो पचे हुए भोजन और हार्मोन का संवहन करना, इसका प्लाज्मा का मुख्य कार्य होता है। लाल रक्त कोशिकाओं यानी RBC का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? तो RBC का निर्माण अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो में होता है। मनुष्य की लाल रक्त कोशिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो लाल रक्त कोशिकाओं का जीवन काल 20 से 120 दिन का होता है। RBC की संख्या किस यंत्र से ज्ञात की जाती है? हीमोसाइटोमीटर से ज्ञात की जाती है RBC की संख्या। किसको RBC का कब्रिस्तान कहते हैं? प्लीहा यानी स्प्लीन को RBC का कब्रिस्तान कहते हैं। किस रोग में RBC नहीं बनते हैं? तो थैलीसीमिया नामक रोग में RBC का निर्माण नहीं होता है। मानव शरीर में RBC का मुख्य कार्य क्या होता है? तो O2 यानी ऑक्सीजन पहुंचाना और CO2 को यानी कार्बन डाइऑक्साइड को वापस लाना इसका मुख्य कार्य होता है। भ्रूण अवस्था में RBC का निर्माण कहाँ होता है? तो भ्रूण अवस्था में RBC का निर्माण यकृत और प्लीहा में होता है, यानी लीवर और स्प्लीन में होता है भ्रूण अवस्था में।
RBC को और किस नाम से जाना जाता है? RBC को तो इरिथ्रोसाइट के नाम से जाना जाता है, इरिथ्रोसाइट। ल्यूकोसाइट के नाम से किस रक्त कण को जाना जाता है? तो श्वेत रक्त कण को, यानी wbc को क्या कहते हैं? ल्यूकोसाइट कहते हैं, और यही RBC को इरिथ्रोसाइट कहते हैं। wbc का मुख्य कार्य क्या होता है? तो wbc का मुख्य कार्य जो होता है ये शरीर को संक्रमण से बचाना। wbc का जीवन काल कितना होता है? तो तीन से पाँच दिन का इसका जीवन काल होता है। wbc कितने प्रकार की होती है? तो ये पांच प्रकार की होती है। मनुष्य में सामान्य रक्तदाब कितना होता है? तो 20 से 120 एम एम एच जी होता है। इस यूनिट को याद रखिएगा, एम एम एच जी। किस उपकरण से रक्तचाप मापा जाता है? तो स्फेग्नोमैनोमीटर से ब्लड प्रेशर मापते हैं। मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहते हैं? ब्लड बैंक किसे कहते हैं? तो प्लीहा यानी स्प्लीन को कहते हैं। किस ग्रंथि से मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है? थाइमस ग्रंथि से क्या होता है? ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है। ब्लड कैंसर को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? ल्यूकेमिया। ब्लड कैंसर को क्या क्या कहते हैं? ल्यूकेमिया के नाम से जाना जाता है। ब्लड कैंसर में क्या होता है? तो wbc की संख्या में असाधारण बढ़ोतरी हो जाती है। मानव रक्त की कमी से कौन सा रोग होता है? तो मानव रक्त की कमी से रक्तहीनता यानी अनीमिया रोग होता है। सॉरी, मानव रक्त में लौह की कमी से, जब लोहे की कमी हो जाती है, ब्लड में आयरन की कमी हो जाती है, तो कौन सा रोग होता है? रक्तहीनता यानी अनीमिया रोग होता है। अधिरक्त स्राव यानी हीमोफीलिया किस प्रकार का रोग है? तो यह एक प्रकार का अनुवांशिक रोग है, हीमोफीलिया। ब्लड कैंसर को नियंत्रण हेतु किस समस्थानिक का प्रयोग होता है? तो ब्लड कैंसर को नियंत्रित करने के लिए कोबाल्ट 60 का प्रयोग होता है। और रक्तता यानी अनीमिया का रोग पता लगाने में किस समस्थानिक का प्रयोग होता है? तो लोहा 59, Fe 59 का प्रयोग होता है अनीमिया का पता लगाने के लिए। ल्यूकेमिया यानी ब्लड कैंसर के उपचार हेतु किस समस्थानिक का प्रयोग होता है? फास्फोरस 32 यानी F32 का प्रयोग होता है। इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा था ब्लड कैंसर का को नियंत्रित करने यानी कंट्रोल करने के लिए कोबाल्ट 60 का प्रयोग होता है और यही ब्लड कैंसर को उपचार हेतु फास्फोरस 32 का प्रयोग होता है। किस रोग में मानव शरीर में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है? तो डेंगू ज्वर में मानव शरीर में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। रक्त का थक्का बनने के लिए अनिवार्य प्रोटीन कौन सी है? फाइब्रिनोजन है रक्त का थक्का बनने के लिए। आरएच फैक्टर का पता किसने लगाया था? तो लैंडस्टीनर और वीनर ने आरएच फैक्टर का पता लगाया था। रक्त का थक्का बनने के लिए अनिवार्य प्रोटीन कौन सी है? ये तो हम लोगों ने पहले ही जाना, फाइब्रिनोजन फिर से आ गया है।
यहीं पर अगर ये क्वेश्चन आता है कि रक्त का थक्का बनने के लिए अनिवार्य विटामिन्स कौन सी है, जब विटामिन्स आ जाएगा तो विटामिन्स के इसका आंसर क्या हो जाएगा? विटामिन के। ब्लड कोटिंग के लिए विटामिन के बहुत ही अहम भूमिका निभाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं डायलिसिस। ब्लड का जो प्यूरिफिकेशन होता है इस प्रोसेस को डायलिसिस कहते हैं। किनकी भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्त दाब यानी ब्लड प्रेशर कहते हैं, यानी धमनियां। जब धमनियों की भित्ति यानी बाहरी परत पे जब ब्लड अपना प्रेशर डालते, दबाव डालते तो इसी को रक्त दाब कहते हैं। ओके, मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर कितना होता है? तो 140 से 180 mmg प्रतिशत होता है कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर। कौन शरीर में अशुद्ध रक्त संचार करता है? तो पाल्मोनरी धमनी जो होती है शरीर में क्या होती है? अशुद्ध रक्त का संचार करती है। शरीर के अंदर रक्त का स्कंदन किस प्रोटीन की उपस्थिति के कारण नहीं होता है? कोलगुलेट। स्कंदन का मतलब था बॉडी के अंदर जो होता है रक्त किस प्रोटीन के कारण नहीं जमता है, तो हिपेरिन के कारण नहीं जमता है। यहाँ पे मैं एक बात क्लियर कर दूं, जो बॉडी में मान लीजिए हम लोग का कोई चोट लग जाता है तो जब ब्लड बाहर निकलने लगता है तो इस ब्लड को कौन जमाता है? इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा फाइब्रिनोजन जमाता, फाइब्रिनोजन प्रोटीन के कारण उस समय रक्त जमता है। और जब हमारे शरीर के अंदर ऑलरेडी ब्लड का परिवहन हो रहा है उसको जमने से रोकता है हिपरिन नामक, हिपरिन नामक प्रोटीन। ओके, एंटीबॉडी का निर्माण किससे होता है? एंटीबॉडी का निर्माण लिम्फोसाइटस से होता है। किससे होता है? लिम्फोसाइटस से। आरएच कारक ने यह नाम अपना किस जानवर से लिया है? तो आरएच कारक ने अपना यह नाम बंदर जानवर से लिया है, बंदर से लिया है। ठीक है, ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आ चुके हैं एग्जाम में। कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनने में मदद करता है? तो मैंने ये बता चुकी हूँ, विटामिन के जो होता है रक्त का थक्का बनने में मदद करता है। तो क्वेश्चन को बहुत ही गौर से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ चुके हैं, सारे ही क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं। यदि कोई व्यक्ति लगातार उच्च रुधिर दाब से यदि कोई व्यक्ति लगातार उच्च रुधिर दाब से पीड़ित हो तो इस अवस्था को क्या कहते हैं? हाइपरटेंशन कहते हैं। यानी लगातार यदि कोई व्यक्ति को हाई ब्लड प्रेशर है, यानी डेढ़ सौ बटा नब्बे एम एम एच जी से ज़्यादा ब्लड प्रेशर है या इतना ब्लड प्रेशर है तो इस अवस्था को क्या कहते हैं? हाइपरटेंशन कहते हैं। इसी के अपोजिट यदि कोई व्यक्ति लगातार निम्न रुधिर दाब यानी 100 से एक पचास एम एम एच जी से रक्त की अवस्था से पीड़ित हो तो इस अवस्था को हाइपोटेंशन कहते हैं। यानी किसी व्यक्ति को अगर लो ब्लड प्रेशर है तो इस अवस्था को क्या कहते हैं? हाइपोटेंशन कहते हैं।
मानव शरीर में कौन सा भाग रक्त को हृदय से विभिन्न अंगों तक पहुंचाता है? तो ये धमनियां पहुंचाती है। मानव शरीर का कौन सा भाग है जो रक्त को हृदय से विभिन्न अंगों तक पहुंचाता है? धमनियां, आर्टेटरीज जिसको कहते हैं। कौन सा भाग विभिन्न अंगों से हृदय तक रक्त को लेके जाता है? विभिन्न अंगों से सिराए यानी वेन। कुछ क्वेश्चन पहले के मिसिंग थे, यहाँ पे देख लेते। किस रक्त समूह में कोई एंटीजन नहीं होता है? तो रक्त समूह ओ में कोई भी एंटीजन नहीं होता है। किस रक्त समूह में कोई भी एंटीबॉडी नहीं होता है? तो रक्त समूह ए बी में कोई भी एंटीबॉडी नहीं होता है। किस रक्त समूह को सर्वदाता यानी यूनिवर्सल डोनर कहते हैं? तो रक्त समूह ओ को यूनिवर्सल डोनर कहते हैं। किस रक्त समूह को सर्वग्राता यानी यूनिवर्सल है? तो रक्त समूह ए बी को यूनिवर्सल रिसिपिटर कहते हैं। रक्त के अध्ययन को क्या कहते हैं? हेमाटोलॉजी। रक्त के अध्ययन को हेमाटोलॉजी कहते हैं। फाइब्रिनोजेन के द्वारा फाइब्रिन में परिवर्तन होता है। किसके द्वारा फाइब्रिनोजेन जो होता है फाइब्रिन में परिवर्तन होता है? तो थ्रोम्बिन के कारण होता है ये। ओके, तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक खत्म होता है। होपफुली वीडियो आपको यूजफुल लगा हो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।